मात्मा गांधी राश्टिक रामिन रोजगार गरेंटी योजना अंतरगत लोग्राउन के दोरान खंडवा जिले की 422 ग्राम पंचैतों में प्रयाप्त मात्रा में रोजगार उप्रप कराया जाने हैं तू जन सनक्षन एवं जन समवर्धन कारे जैसे पोखर तालाब, निस्तार तालाब, खेट तालाब, चेक डेम, स्टॉप डेम, कंटूर ट्रेंच, लूज, बोल्डर, नाला विस्तारी करण एवं अन्य हिद्गाई मुलक कारे प्रण किये गए हैं जिले में मन्रिगा योजनांतरगत 72,494 स्रमिकों को रोजगार उबरप कराया जा रहा है, भारी राज्य से जिले में आए करीब 16,000 मजदूरों को भी मन्रिगा योजनांतरगत रोजगार उपत कराया जा रहा है महात्मा गांधी राजश्टी ग्रामेर रोजगार ग्रेंट योजनांतरगत कारड़त स्रमिकों को एक अप्रेल से प्रचलित मजदूरी दर 190 के मान से करीब 19,32 लाग का भुक्तान किया जा चुका है जिससे की लोगडाउन जैसे विकट परिस्ति में मजदूरों की आर्थिक इस्तिति में सुदार हुआ है कोरोना संक्रमन के बचाओ है तो स्रमिकों के बीच सामाजिक दूरी का ध्यान रखा जा रहा है तथा कारे इस्तित पर स्रमिकों के हाथ धोने हैं तो पानी वह साबुन की विवस्ता की गई है साथ ही स्रमिकों की रोग प्रतिरोदक छमता को बढ़ाय जाने हैं तो आई उस विभाग द्वारा काड़ा पिलाया जा रहा है लाग डाउन कारण काम बांध हो गया था क्यार कि सरकार के निर्दा सनुषर ग्राम पंचार महलू में काम ए काम महो़कार् गरेंटी के काम खुला है मेरे गाम में लागड़ाँ के बाद ताम बन हो जुका था, लेकिन सरकार का निर्दे सनुसार काम इस्टार्ड हुआ और समय पे भुकतान, घर बेठे, बेंग पोचा रहा हैं, और भारती में जो पलायन गए था, वो लोग भी आ गया, वो लोग भी सब काम कर रहा है, और वो लागडाउन के कारण ग्राम पंचायद कोई काम नहीं किया जा रहा था, 20 अप्रेल के बाद में सासन के निद्रेश अनुसार ग्राम पंचायद में रोजगार रेंटी अंतर्गत काम किया जा रहा है, जिसमें भारी संक्या में मजदूर काम करने आ रहे हैं, और जो भार सा हैं मजदूर भी मजदूरी के लिए आ रहा हैं, और इसमें मजदूरों को भी मजदूरी का भुक्तान समय अनुसार किया जा रहा है, और बैंक क्योस को द्वारा ग्राम पंचायद में ही मजदूरों को भुक्तान दिया जा रहा है.